सरसों माछ भापे की रेसिपी। माछ को धोकर साफ करें और पानी सूखा लें। सरसों के बीजों को धोकर मिक्सर पत्र में डालें और इसमें धनिया पत्ते, अदरक, लहसुन डालकर एक पेस्ट बनाएं। बाउल में माछ डालें और उसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक और पेस्ट को अच्छे से मिलाकर थोड़ा समय के लिए रख दें। अब एक पैन में पानी उबालें और माछ अच्छे से भाप में करीब 40 मिनट तक पकाएं। माछ को बाउल से निकालें और उसे गर्मा गर्म परोसें।